नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप सभी का एक और नए शानदार वीडियो में। आप लोग को पता है कल जो है बिहार बोर्ड बारहवीं का Result जारी हुआ। आप में से काफी सारे लोगों ने पूछा कि बिहार बोर्ड अगर हम बारहवीं पास करते हैं इंटरमीडिएट, भले हम बॉयज हो या गर्ल्स हो, फर्स्ट हो, सेकेंड हो या थर्ड हो, तो हमको कितने तरह के स्कालरशिप आवेदन करने का मौका मिलता है। तो हम इस वीडियो में जो है पूरा स्कालरशिप, जो बिहार के बच्चे हैं ना, वो कितने तरह के स्कालरशिप का लाभ लेते हैं, हम आपको डिटेल में बताएंगे। ये देखिए जो है चार से पांच स्कालरशिप के बारे में हम डिस्कस करेंगे, वो कितने तरह के स्कीम है, उन कितना अमाउंट मिलता है, किस कैटेगरी के लोग आवेदन कर सकते हैं, कौन से डिवीजन पे कितना अमाउंट मिलता है, अप्लाई डेट क्या है, डॉक्यूमेंट्स क्या लगते हैं, ये हम यहाँ पे समझेंगे। बारहवीं पास छात्र छात्राओं को कितने तरह की स्कालरशिप मिलता है और इन सभी स्कालरशिप के लिए जो है प्रॉपर ऑनलाइन होता है। आप ये मैंने जितने भी स्कालरशिप लिखा हुआ है इन सबके लिए जो है आप ऑनलाइन मोड में फॉर्म को अप्लाई करेंगे। प्रॉपर हम डिस्कस करेंगे, वीडियो को आप पूरा लास्ट तक देखते रहिए, सारी जानकारी हम आपको बताएंगे। बॉयज हो या गर्ल्स हो, भले वो फर्स्ट डिवीजन से पास हो, सेकंड डिवीजन से पास हो या थर्ड डिवीजन से पास हो, सारी जानकारी हम यहाँ पे जो है आपको बताने वाले हैं। 2022 वाले को पता होगा क्योंकि वो लोग मेरा वीडियो पहले से फॉलो कर रहे होंगे, तो उनको पता होगा कि कितने तरह के स्कालरशिप मिलता है। लेकिन अगर आप 2023 में इंटरमीडिएट पास हैं तो देख लीजिए कितने तरह के स्कालरशिप के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहला जो स्कालरशिप आप डिस्कस करने वाले हैं, मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना 2023। इसके लिए प्रॉपर ऑनलाइन का डेट आएगा और एक्सपेक्ट किया जा रहा है फ्रेंड्स कि अप्रैल में जो है इसका डेट जो है आ जाएगा अप्रैल में। और ये मैं नहीं बोल रहा हूं, ये जो है न्यूज़पेपर के कटिंग में जो है ये जानकारी निकल के आ रही है। जब Result घोषित किया गया था तभी जो है सचिव जो है शिक्षा विभाग के, उन्होंने बताया कि इस बार जो है हम डिले नहीं करेंगे, अप्रैल में जो है डेट ला देंगे। इसमें आपको पच्चीस हजार रुपए जो है आपको स्कालरशिप मिलते हैं। यहाँ कन्या लगा हुआ है, आप थोड़ा ध्यान दीजिएगा, कन्या का मतलब गर्ल्स होता है, तो इसमें केवल गर्ल्स को मिलता है, बॉयज को भी मिलेगा, मैं आगे डिस्कस करूंगा। आप वीडियो को पूरा देखिए, सारी जानकारी हम डिस्कस करेंगे। बॉयज को भी मिलता है, बिल्कुल निराश नहीं होना है। आप अगर बॉयज हैं, इंटर पास आउट है तो यहाँ जो है आपको कैटेगरी क्या होता है, तो ऑल कैटेगरी के जो है बच्चियां फॉर्म भरती है, जैसे कि ईबीसी हो या बीसी हो या जनरल हो, मतलब बिहार में जितनी कैटेगरी है, एससी हो, एसटी हो, बस वो गर्ल्स होनी चाहिए। एक और कैटेगरी यहाँ पे जो है आपको जोड़ना होगा, अनमैरिड होनी चाहिए, अनमैरिड ही यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करेंगी। तो यहाँ पे अविवाहित बच्चियों को यहाँ पे ये स्कालरशिप मिलता है। और डिवीजन में देखिए, किसी भी डिवीजन से पास हो, यानी फर्स्ट डिवीजन से पास हो या सेकेंड डिवीजन से पास हो या थर्ड डिवीजन से पास हो, बस वो पास होनी चाहिए, ठीक है ना। तो उनको जो है पच्चीस हजार रुपए स्कालरशिप यहाँ पे उनको मिलती है। अब देखिए इसके लिए फॉर्म भरने के लिए एक प्रॉपर डेट आएगा, जो कि मैंने आपको बताया लगभग इस बार जो है कहा जा रहा है कि अप्रैल में जो है डेट आ जाएंगे फॉर्म भरने के लिए। और इसके ऊपर मैं प्रॉपर वीडियो लेकर आता हूं, हर साल की भांति इस बार भी मैं जो है प्रॉपर वीडियो लेकर आऊंगा कि कैसे आपको फॉर्म को भरना है, स्टेप बाय स्टेप मैं फॉर्म भर के बताता भी हूं। तो फॉर्म भरने से पहले आप जब मैं वीडियो लेकर आऊंगा वीडियो देख लीजिएगा, फिर फॉर्म को अप्लाई करिएगा। इसमें देखिए आपको जाति, निवास, आय, bank account, Aadhaar, email ID, mobile number, यही जानकारी आपको लगती है। तो अभी आपके पास जो है समय है जाति, निवास, आय, ये तीन चीज आप प्रॉपर बनवा लीजिए। बैंक अकाउंट, आधार एक जैसा होना चाहिए, नाम, स्पेलिंग सब चीज एक जैसा होना चाहिए, मतलब जितने भी उसके बाद आपके दसवीं का बारहवीं का मार्कशीट लगता है। तो जिस तरह से मार्कशीट पे सारी जानकारी, आपका नाम, पिताजी का नाम, माताजी का नाम, डेट ऑफ बर्थ, एड्रेस, वो सब चीज एक जैसा आप करवा लेंगे। अकाउंट पे भी, आधार पे भी। आधार अकाउंट अपडेट हो जाता है, आप अपडेट करवा लीजिएगा अपने मैट्रिक के अकॉर्डिंग। इसके बाद से अगला जो आता है फ्रेंड्स, वो आता है पोस्ट मैट्रिक स्कालरशिप। इसमें जो है आपको अकॉर्डिंग टू, अकॉर्डिंग टू देखिए एसी मैंने लिख दिया, समझ लीजिएगा, थोड़ा सा मेरा हैंड राइटिंग भी उतना अच्छा नहीं है, आप लोग मैनेज करिए, बट मैं समझा दूंगा मैंने क्या लिखा हुआ है। अकॉर्डिंग टू जो है आपके स्टडी, मतलब जहां आप पढ़ाई करेंगे ना, जैसे इसमें होता क्या ना कि जब आप मान लीजिए बारहवीं तो पास कर गए, तो बारहवीं जब पास कर गए तो बारहवीं पास करने के बाद से कहीं ना कहीं आप एडमिशन लेंगे, या तो आप जो है ग्रेजुएशन करेंगे, या आप बीटेक करेंगे, या और आईटीआई करेंगे, डिप्लोमा करेंगे, जो भी कोर्स तो कोई ना कोई करेंगे जो बारहवीं के बाद होता है। तो अकॉर्डिंग टू स्टडिंग, जहां पढ़ाई कर रहे हैं उसमें जो अमाउंट होता है उस अमाउंट के अकॉर्डिंग आपको पैसा मिलता है। सपोज अगर आप जो है बीए बीएससी बीकॉम कर रहे हैं, आपका अमाउंट जो है पांच हजार लगता है एडमिशन के लिए, छह हजार लगता है जो एडमिशन फी होता है फर्स्ट ईयर का, तो ये पांच हजार छह हजार आपको जो है क्या होगा, मिलेगा। अगर मान लीजिए आप बीटेक कर रहे हैं तो सत्तर से अस्सी हजार तक हमने स्कालरशिप जो है बच्चों को प्राप्त करते हुए देखा हुआ है। लाइव प्रूफ के तौर पे मैं आपको दिखा दूंगा अगर बोलिएगा तो। तो बीटेक वालों को जिनका ज्यादा जो है महंगा फी होता है, अभी जैसे बीटेक वाले हो गए या कोई बायोटेक्नोलॉजी कर रहे हैं, तो उनको सत्तर अस्सी हजार तक जो है स्कालरशिप इसके तहत मिलता है, पोस्ट मैट्रिक स्कालरशिप। इसमें कौन कौन आवेदन करता है, तो बीसी, ईबीसी, एससी और एसटी। इसमें देखिए कोई डिवीजन का इसमें वैल्यू नहीं होता है, मतलब बस आप पास हैं और आगे की जो है पढ़ाई आप कर रहे हैं, जैसे कि मैंने बताया आपको डिप्लोमा, आईटीआई या बारहवीं के बाद जो भी DELED होता है या बीए बीएससी मतलब स्नातक कर रहे हैं, तो आपको यहाँ पे जो है मिलता है स्कालरशिप, फॉर्म भरते हैं, ठीक है ना। इसका डेट जो है कुछ कंफर्म नहीं है। क्यों नहीं कंफर्म है फ्रेंड्स? क्योंकि पिछले साल 2022 वाले बच्चों जो है अभी लटका के रखा हुआ है ये वाला स्कालरशिप। बीसी बीसी का भी आवेदन ही नहीं शुरू हुआ है, एससी एसटी का भी हाल ही में खत्म हुआ, तो अभी बीसी बीसी का जो है यहाँ पे आवेदन अभी पेंडिंग है 2022 में जो भी बच्चे यहाँ पे पढ़ रहे हैं, तो अभी इसका कोई डेट नहीं है। जैसे इन लोगों का डेट खत्म होगा उसके बाद हो सकता है कि आप लोगों का 2023 वालों का आवेदन शुरू होगा, तो इसके ऊपर भी मैं प्रॉपर वीडियो लेके आ जाऊंगा। अब बात आती है तीसरा सीएम यानी मुख्यमंत्री मेधावृत्ति योजना। ये किस प्रकार की योजना है? इस योजना के बारे में काफी सारे बच्चियों को नहीं पता है। जी हां दोस्तों, समझिएगा इसमें कौन लोग कितना रुपया मिलता है, तो दस हजार से लेकर पंद्रह हजार रुपए आपको जो है स्कालरशिप इसमें मिलते हैं।
अब देखिए यहां पे किसको मिलता है, तो इसमें केवल जो है एससी एसटी को मिलता है। अब यहां पे जो आपका डिवीजन है वो किसको मिलता है, तो जो फर्स्ट डिवीजन है और जो सेकेंड डिवीजन है उनको मिलता है। फर्स्ट वालों को जो है यहाँ पंद्रह हजार मिलता है अमाउंट, और सेकेंड वालों को जो है यहाँ पे दस हजार अमाउंट मिलता है। 2022 में अगर आप इस तरह के कैंडिडेट्स हैं, एससी एसटी हैं और आप एक जो है फीमेल कैंडिडेट्स हैं, ठीक है ना, ये फीमेल को ही केवल मिलता है, तो आप देख लीजिए एससी एसटी से हैं तो आप इसके लिए भी हकदार हैं। अगर आप फॉर्म नहीं भरे तो मैंने इसके ऊपर प्रॉपर वीडियो बनाया हुआ है कि कैसे फॉर्म भरना, इसका आवेदन कब शुरू होता है। तो जैसे ही ये वाला योजना आ जाता है ना, मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना, उसके जो है एक महीना बाद या जो है 20-25 दिन बाद ये वाला भी शुरू हो जाता है। तो ये भी हम मान के चलिए मई में जो है इसका आवेदन जो है शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहां पे आप समझिएगा, इसमें भी केवल जो है फीमेल कैंडिडेट्स ही फॉर्म भरती है, फीमेल महिला उम्मीदवार, वो भी अनमैरिड। यहां पे ध्यान देना है आपको, यहां पे ध्यान यही देना है कि जो बचिया यहां पे फॉर्म भर के स्कालरशिप ले रही है वो यहां पे भी ले सकती है अगर आप इस कैटेगरी से आते हैं तो। मतलब ये कि कुछ ऐसे कैंडिडेट्स होंगे एससी एसटी के जो यहां पे भी स्कालरशिप लेंगे पच्चीस हजार और प्लस यहां पे भी स्कालरशिप लेंगे सीएम मेधावृत्ति योजना के तहत, तो दो दो बार स्कालरशिप मिलता है। यानी पच्चीस हजार मान लीजिए सपोज कोई एक जो है रानी नाम की जो है लड़की है और वो एससी से बिलोंग करती है, किससे, एससी से, और उसका जो है फर्स्ट डिवीजन से यहाँ पे आ, मतलब इंटर जो है वो 2023 में पास है। मैं एग्जांपल इसलिए दे रहा हूं ताकि आप प्रॉपर अच्छे से समझें। अब देखिए ये क्या करेगी, ये जो रानी नाम की जो है कैंडिडेट्स है ये क्या करेगी, मैं एग्जांपल ले रहा हूं, ये किसी का एक्चुअल नाम नहीं है, वो इसके लिए भी आवेदन करेगी, यानी पच्चीस हजार रुपए वो पाएगी इस मतलब योजना के थ्रू। यहां इसके लिए अलग पोर्टल होगा, वो आवेदन करेगी। फिर जो है सेम लड़की इसके लिए भी फॉर्म को अप्लाई करेगी, किसके लिए, इसके लिए। तो अब इसको कितना मिलेगा, यहां पे कितना मिलेगा, पंद्रह हजार मिलेगा। क्यों? क्योंकि एससी कैटेगरी से आती है और उनका फर्स्ट डिवीजन है तो पंद्रह हजार मिलेगा। अगर कोई एससी एसटी से आता है सेकेंड होगा तो उनको दस हजार मिलेगा। तो ये समझना है, इसमें से काफी सारे बच्चे जो है नहीं समझ पाते हैं। और अभी तक आप जाएंगे ना रजिस्ट्रेशन पेंडिंग लिस्ट में, तो यहां 2022 वाले में ना काफी सारे बच्चियां अभी जो आवेदन ही नहीं की है, लेकिन इसका जो है आवेदन शुरू है। तो इसका अलग पोर्टल आएगा, इसका अलग पोर्टल आएगा, दोनों पे जो है एलिजिबल आवेदन कर सकता है। अगर आप एलिजिबल है तो दोनों पे आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। ये आपको समझ में आएगा। इसमें भी सेम यही वाला डॉक्यूमेंट्स यहां पे लगते हैं, आपको समझना होगा, ठीक है। अब बात आती है यहां पे एनएसपी सीएसएस स्कालरशिप, इसमें बॉयज गर्ल सब आवेदन करेगा। जी हां दोस्तों, यही स्कालरशिप है जो इंटर पास बॉयज को मिलता है, एज वेल एज फीमेल को भी मिलता है। इसमें कितना मिलता है, तो बारह हजार रुपए पर ईयर मिलता है, बारह हजार रुपए पर एनम।
पर एनम। यहां थोड़ा समझिएगा, मेरा हैंडराइटिंग में पहले ही बता दिया था कि मेरा हैंडराइटिंग थोड़ा उतना अच्छा नहीं है। इसमें आपको जो है तीन साल का मिलता है, थ्री इयर्स तक आपको जो है मिलता है। लेकिन यहां पे जो है बिहार बोर्ड के द्वारा जो है एक लिस्ट जारी किया जाता है, कटअप लिस्ट। उसमें जिसका अच्छा परसेंटेज होता है ना, सेकेंड थर्ड को तो भूल जाइए, फर्स्ट डिवीजन वाले जितने भी कैंडिडेट्स होते हैं उनका जो है यहाँ पे आ, लिस्ट जारी होता है। मोटा मोटी मान चले जो है 80 परसेंटाइल वाले जो बच्चे होते हैं, जिनका 80 परसेंट प्लस होता है, वो कटअप निकालता है। मैंने पिछली बार देखा किसी की इसका 70 परसेंट है, उसका भी मेरिट में नाम आया था। तो 80 परसेंटाइल वाले जो बच्चे होते हैं ना, 80 परसेंटाइल वाले, उन्हीं का इस लिस्ट में नाम होता है। लगभग दो लाख एक लाख के आसपास बच्चे यहाँ पे आ जाते हैं इजिली, और उनको तीन साल तक स्कालरशिप मिलता है बारह हजार पर एनम। कब? जब वो आगे की पढ़ाई करेंगे साइंस विषय से। साइंस विषय से अगर जो है वो आगे की पढ़ाई करते हैं, जैसे कि वो जो है बीएससी करते हैं या बीटेक वगैरह करते हैं, तो इस तरह से उनको जो है मतलब साइंस विषय से, मतलब साइंस से ही अगर यहाँ पे वो आगे पढ़ाई करेंगे और साइंस वाले बच्चों का ही यहाँ पे कटअप लिस्ट में इसे यहाँ पे नाम आता है, एनएसपी सीएसएस। इसका फुल फॉर्म होता है सेंट्रल सेक्टर स्कीम, और नेशनल स्कालरशिप पोर्टल के माध्यम से इसको जो है फॉर्म भरे जाते हैं। हर साल जो है बिहार बोर्ड इसके लिए अलग से वो अपने वेबसाइट पे जो है एक लिस्ट जारी करता है, उस लिस्ट में आपका नाम होता है, तो आप इस स्कालरशिप के लिए फॉर्म को अप्लाई करते हैं। लेकिन आपको आगे पढ़ाई करनी होती है, इसमें आपको जो है ये सेम डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, इसमें भी आपको बोनाफाइड सर्टिफिकेट लगते हैं, और आपको जो है जो प्रेजेंट ईयर में आप फर्स्ट ईयर में पढ़ाई कर रहे हैं, स्टडिंग क्लास इंफॉर्मेशन आपको देनी होती है। तो जब आप एडमिशन लेंगे उसी समय जो है ये फॉर्म भरना होता है। फर्स्ट ईयर में आप एडमिशन लेंगे, किसी ना किसी साइंस विषय से आप पढ़ाई कर रहे हैं तभी आपको मिलता है। इसमें ऑल कैटेगरी के बच्चों का जो है यहाँ पे कट ऑफ निकलता है, general, EBC, BC, SC, ST सबका निकलता है, मेल फीमेल अलग अलग कैटेगरी वाइज जो है लिस्ट में नाम रहता है, तो वो लोग फॉर्म भरते हैं। साइंस स्ट्रीम से जो है बच्चों का यहाँ पे निकलता है, अस्सी परसेंटाइल वालों का जो यहाँ पे फॉर्म में मतलब कट ऑफ लिस्ट में नाम आता है। जुलाई अगस्त में जो है इसका क्या होता है, अप्लाई डेट स्टार्ट हो जाता है। तो ये मैंने प्रॉपर आपको डिस्कस करके बताया कि जो है आपको कितने तरह के स्कालरशिप मिलते हैं अगर आप जो है बारहवीं पास हैं 2023 में। तो मैं सबके ऊपर अलग अलग डिटेल में वीडियो लेकर आऊंगा, जैसे इन द फ्यूचर इसका जैसे जैसे फॉर्म आएगा वैसे वैसे मैं आप लोग को जो है अलग अलग से वीडियो बना के बता दिया हूं, बता दूंगा इन द फ्यूचर. 2022 वालों के लिए मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है, सारा स्कालरशिप मैंने कवर किया हुआ है। अगर आपको वीडियो देखना है 2022 वाले हैं आप, तो आपको प्ले स्टोर सॉरी प्ले लिस्ट मैंने क्रिएट किया हुआ है, प्ले लिस्ट में आप जाके जो है देख सकते हैं, स्कालरशिप का प्ले लिस्ट है मेरे चैनल पे, वो देख सकते हैं। बाकी 2023 के लिए आएगा तो सेम मैं जो है अलग से वीडियो लेकर आऊंगा सबके लिए, ये चारों स्कालरशिप के लिए। तो ये जो है चार स्कालरशिप जो है आप एलिजिबल रहते हैं अगर आप बिहार बोर्ड से 2023 में बारहवीं पास हैं तो। उम्मीद करता हूं आपको जानकारी समझ में आ गया होगा। वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में जरूर शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।